देखिए, कोई LC circuit दिया गया है, एक तरीके से LC ऑसिलेशंस होंगे इसमें। inductance दे रखा है, capacitance दे रखा है और एक plane पर रखा हुआ है और एक circuit जिसमें, जिससे कनेक्टेड उसका एरिया दे रखा है। मतलब आपके पास ये इंडक्टर है जो कि है 0.1 हेनरी का और एक कैपेसिटर है जो कि है 10 to the power minus three farad का और ये हमारे कनेक्टेड है आपस में। और ये जो circuit है, ये circuit का एरिया दे रखा है वन मीटर स्क्वायर, इस पूरे circuit का एरिया। और फिर यहाँ पर एक magnetic field है जिसके perpendicular है और इसकी इंटेंसिटी बदल रही है, टाइम आ रहा है, टाइम वेरिएबल दे रखा है। सो इससे जो perpendicular magnetic field है, इस magnetic field की वैल्यू टाइम के साथ बदल रही है B naught plus B naught beta T की तरह, और बीटा की वैल्यू भी 0.04 टेस्ला पर सेकेंड दी गई है। हमें बताना है कि मैक्सिमम करंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा इस circuit में। तो देखिए, अगर हमें बी दे रखा है जो कि चेंज हो रहा है, तो ऑब्वियसली हमारा जो फेराडे लॉ है, सेकेंड लॉ ऑफ फेराडे, जो कहता है कि एप्सिलॉन इंड्यूस्ड होगा और इंड्यूस्ड एप्सिलॉन जो होता है वो होता है d phi by d t. So induced हमारा ई एम एफ जो होगा वो d phi by d t होगा। सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करें तो मॉड्यूलस लगा सकते हैं। और फ्लक्स जो है फाई, वो होता है हमारा magnetic field into area, so B A. So यहाँ पर बी की वैल्यू आप लिखेंगे B naught plus beta T, और यहाँ पर एरिया तो कांस्टेंट है, एरिया बदल नहीं रहा है, और इसका जब आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे बी नॉट कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर बीटा टी का differentiation beta, so A beta आपके पास जो इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा ए बीटा। अब आप इसको आसानी से समझने के लिए आप मान सकते हैं कि कोई ए बीटा ईएमएफ की बैटरी है जो इसी से कनेक्ट कर रखी है हमने। अब देखिए ये ए बीटा जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ है ये ही दोनों पे बढ़ जाएगा, थोड़ा तो हमारे इस पे जाएगा इंडक्टर पे और थोड़ा हमारे इस कैपेसिटर पे चले जाएगा। कैपेसिटर के अक्रॉस जो पोटेंशियल होता है वो होता है क्यू बाय सी, क्योंकि हमें पता है C equal to Q V होता है। सो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि वी जो होगा वो, वो सी, सी बाय क्यू होगा, sorry Q equal to C V होता है, है ना। तो आप वी की वैल्यू कह सकते हैं क्यू बाय सी। और ऐसे ही इस इंडक्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो होता है L D I by D T. So ये जो टोटल बीटा ए है यही हमारा दो भागों में बटा है, तो बीटा ए बराबर होना चाहिए L D I by D T plus Q by C के। ठीक है, अब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए with respect to time. So ये पूरी कांस्टेंट चीज़ है, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा। एल भी कांस्टेंट है, D I by D T का डिफ्रेंशिएशन होगा D two I by D T two, और वन बाई सी कांस्टेंट है, और क्यू का होगा D Q by D T, और D Q by D T क्या होता है, करंट होता है। Rate of change of charge is nothing but current. So आप यहाँ पर कह सकते हैं L D two I by D T two जो है ये बराबर है आई बाई सी के, और आप यूँ कह सकते हैं कि आई डबल डैश जो है वो आपका बराबर होगा one by L C times I. Double dash का मतलब सेकेंड डेरिवेटिव है। अगर आप इसको कंपेयर करें X double dash equal to omega square ओमेगा स्क्वायर एक्स इस इक्वेशन से। तो ये एस एच एम की इक्वेशन होती है। तो दोनों काफ़ी सिमिलर है और इसका सॉल्यूशन हुआ करता है x equal to amplitude times sine omega t या कोसाइन ओमेगा टी, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं, फेज का डिफरेंस होता है बस। तो यहाँ पर x की जगह आप करंट लिखेंगे, सो करंट जो होगा वो होगा एम्पलीट्यूड का मतलब मैक्सिमम करंट होगा कुछ sine of omega times t. अब देखिए जब मैक्सिमम करंट होगा, जब आई आई नॉट होगा तो हमारा जो साइन ओमेगा टी है वो होना चाहिए वन, यानी कि ओमेगा टी 90 डिग्री होना चाहिए, पाई बाई टू, है ना। ये हम इसको बाद में यूज़ करेंगे, ये मैंने आपको पहले आगे से बता दिया है। बाकी अब आप ये करिए कि जो करंट दे रखा है आई, ये होता है D Q by D T, ये डेफिनेशन है। So D Q by D T is I naught sine omega t. आप अब इस डी टी को इस तरफ मल्टीप्लाई करिए तो आपके पास आएगा D Q equal to I naught sine omega t times D T. अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दीजिए। सो हम इंटीग्रेट कर रहे हैं इसको ज़ीरो से किसी वेरिएबल टाइम टी पे और चार्ज उस वक्त ज़ीरो से क्यू हो जाता है। तो डी क्यू का इंटीग्रेशन क्यू होगा, आई नोट कांस्टेंट है, साइन का integration minus cos omega t होता है और फिर आप इसमें वैल्यूज लिखेंगे minus cos omega t minus minus cos zero. So cos zero की वैल्यू वन होती है तो आपके पास आएगा one minus cos of omega t multiplied by I naught और फिर एक ओमेगा से और डिवाइड होगा क्योंकि साइन ओमेगा टी में ओमेगा कांस्टेंट है तो इसका भी डिवाइड करेंगे इंटीग्रेशन करते वक्त। सो, हमारे पास जो चार्ज आया Q इक्वल टू ये वैल्यू आई है। अब हमारे पास चार्ज की वैल्यू है तो इसका यूज़ करके हम मैक्सिमम करंट की वैल्यू यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो मैग्नीट्यूड ऑफ मैक्सिमम करंट जो होगा, आप यहाँ पर ओमेगा टी की जगह हम मैक्सिमम करंट के केस में जब I equal to I naught हो जाता है तभी मैक्सिमम करंट फ्लो होता है और ओमेगा टी उस वक्त 90 डिग्री होता है, पाई बाई टू होता है, तो कोस ओमेगा टी जब 90 लिखेंगे तो जीरो हो जाएगा ये। सो आपके पास इस स्थिति में जो चार्ज आएगा Q इक्वल टू वो आएगा I naught divide by omega, ठीक है। फिर आप Q equal to C V का यूज़ करिए, so C times potential. So potential कितना दे रखा है यहाँ पे, पोटेंशियल दे रखा है ए बीटा के इक्वल। सो आप कर दीजिए यहाँ पर C इंटू ए बीटा, तो आपके पास आई नोट अपॉन ओमेगा की वैल्यू आ गई है सी ए बीटा, तो आई नोट की वैल्यू आ जाएगी C A beta multiplied by omega. So ये मैक्सिमम करंट है, यहाँ पर बस capacitance और इन सब की वैल्यूज लिख के मल्टीप्लाई करना है, तो आपको सोल्व करने पे वैसे फोर मिली एम्पियर मिलने वाला है।